अगले जन्म भी बनना चाहूंगी खान परिवार की बहू, प्यार में पागल मलाइका अरोड़ा ने जब बोले थे बड़े बोल, पक्की रिलेशनशिप वाले करेंगे रिलेट। मलाइका अरोड़ा और अरबाज खान ने साल 1998 में शादी की थी। दोनों की शादी 18 साल तक चली और फिर साल 2017 में इस कपल का तलाक हो गया। हालांकि एक समय ऐसा था जब मलाइका ने अरबाज संग शादी करने को अपनी जिंदगी का सबसे सही कदम बताया था। अगले जन्म भी बनना चाहूंगी खान परिवार की बहू, प्यार में पागल मलाइका अरोड़ा ने जब बोले थे बड़े बोल, पक्की रिलेशनशिप वाले करेंगे रिलेट। अब के हम बिछड़े तो शायद ही कभी ख्वाबों में मिलें, जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिलें। किसी ने ठीक कहा है कि कसूर हर बार गलतियों का नहीं होता, वह हम भी बहुत कुछ बर्बाद कर देता है। रिश्ते खत्म तो धीरे धीरे ही होते हैं, बस उनका पता अचानक चलता है। रिलेशनशिप में कस्में, वादे, प्यार और वफा सब साथ साथ चलते हैं, जो कब टूट जाएं उनका पता नहीं चलता। यही एक कारण भी है कि प्यार में डूबे प्रेमी जोड़े यूं तो एक दूसरे से ऐसी कई बातें कहते हैं जो उनको करीब लाने का कारण बनती हैं, लेकिन जब संबंधों में मधुरता न के बराबर रह जाती है तो यही कस्में वादे परेशान करने वाले लगने लगते हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस मलाइका अरोड़ा जब अरबाज खान से अलग हो रही होंगी तो उन्हें भी अपने ऐसे कई वादे याद आए होंगे जिन्होंने बीच में ही दम तोड़ दिया। भले ही मलाइका अरोड़ा और अरबाज खान का रिश्ता अब कागज के दो पन्नों पर सिमट के रह गया हो, लेकिन कभी यह कपल बॉलीवुड के सबसे इंस्पिरेशनल कपल्स में से एक हुआ करता था। दोनों का प्यार, बॉन्डिंग, आपसी समझदारी और साझेदारी सब कुछ परफेक्ट सी लगती थी, लेकिन जब इस कपल ने तलाक लेने का फैसला किया तो हर कोई हैरान रह गया। 18 साल तक एक दूसरे का साथ निभाने के बाद साल 2017 में दोनों की राहें हमेशा हमेशा के लिए अलग हो गईं। हालांकि तलाक के बाद मलाइका और अरबाज दोनों ही अपनी अपनी जिंदगी में आगे बढ़ चुके हैं। लेकिन एक वक्त ऐसा था जब प्यार में डूबी मलाइका ने अगले जन्म में भी खान फैमिली की बहू बनने को लेकर अपनी इच्छा जाहिर की थी। दरअसल करण जौहर के famous show coffee with Karan में मलाइका ने बताया था कि अरबाज को देखते ही उन्होंने शादी करने का फैसला कर लिया था। अपनी बात को जारी रखते हुए मलाइका ने कहा था, मुझे गर्व है कि मेरा नाता इंडस्ट्री के सबसे बड़े परिवार से है। अगर मैं शाहरुख खान के साथ पर्दे पर डांस कर सकती हूँ तो घर में सलमान खान हैं। मेरा ससुराल बिल्कुल मेरे घर जैसा है, जहां मुझे कभी किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं हुई है। किसी भी काम को करने के लिए अरबाज या परिवार के किसी सदस्य ने मुझ पर कभी कोई दबाव नहीं डाला है। पूरा खान परिवार काफ़ी मॉडर्न है। वहां सबका व्यवहार इतना अच्छा है कि वहां आने वाले हर शख्स को खुशी मिलती है। सभी लोग बहुत अच्छे से पेश आते हैं। इसलिए मेरी यही ख्वाहिश है कि अगर मैं दोबारा कभी जन्म लेती हूँ तो फिर मैं इसी घर में शादी करूँ। हालांकि मलाइका ने तलाक के बाद भी अपने ससुराल वालों पर किसी तरह का कोई इल्जाम नहीं लगाया है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि रिश्तों में फेक प्रॉमिसेस किस हद तक सामने वाले को परेशान कर सकते हैं।
इस बात में कोई दो राय नहीं कि रिश्ते अनप्रिडिक्टेबल होते हैं, जहां कभी कभार कस्में वादों को निभाना बहुत मुश्किल हो जाता है। कुछ लोग जहां फेक प्रॉमिसेस की भावना से जल्द ही बाहर निकल आते हैं, तो उनमें से कई ब्रेकअप के कारण तो खुद को दोष देना या फिर कोसना शुरू कर देते हैं, जो कि पूरी तरह गलत है। रिश्तों की उम्र का अंदाज़ा लगाना किसी के बस में नहीं है। ऐसे समय में कोशिश की जा सकती है कि आपको अपने पार्टनर पर कितना भरोसा है। मलाइका ने भी कभी सोचा नहीं होगा कि जिस अरबाज के पीछे वह इतनी पागल हैं, उनका रिश्ता यूं इतने बुरे नोट और खत्म होगा। मैं तुम्हें छोड़कर कभी नहीं जाऊंगी, सब मैं ठीक कर दूंगा, हमारी राहें कभी अलग नहीं होगी। किसी भी रिश्ते को पनपने के लिए बातचीत या आपका व्यवहार वो दो तरफा सड़क है, जिसके बिना आगे चल पाना मुश्किल है। रिलेशनशिप में प्रॉपर कम्युनिकेशन का होना बेहद जरूरी है, लेकिन इस दौरान ध्यान रखें कि आपकी बातचीत में भावनात्मक वादे कम बल्कि रिश्तों को लेकर आगे बढ़ने की हेल्दी बातें ज़्यादा हों। ऐसा इसलिए क्योंकि खुले विचारों की वजह से न केवल आपको निर्णय लेने में आसानी होगी, बल्कि अगर आप अलग होने का भी फैसला करते हैं तो भी भविष्य में भी बातचीत बनी रहेगी। बहुत से लोग इस वजह से भी अपने साथी द्वारा किए गए कस्मों वादे में फंसते हैं क्योंकि रिश्ते में नहीं कहने की भावना उन्हें घेरे रहती है, जो न एक तरह का फ्यूचर लॉस है, बल्कि जिस समय आपके पार्टनर को इन सबसे गुजरना पड़ेगा वह बुरी तरह टूट जाएंगे। अगर आप रिलेशनशिप के किसी भी कमिटमेंट।